हां जी पियारे बदियार्थियो तोड़ा सुवागत है मेरे चैनल एजुकेशन सेंप्लीफाइड बाई OCD से उपर सो जय तुसी नर्सिंग अकैडमिक्स पेपरां दे त्यारी कर रहे हूं जा नर्सिंग जॉब्स ना सवन्दत पेपरां दे त्यारी कर रहे हूं ता एही वीडियो तो अडेली है तुसीं किसे भी एक्जाम देली मेरे complete notes पंजाबी, हिंदी अथे English तिन्ने language विच पर्चेस कर सागते हो ठन में 733 का 7788 सेशन पर करना होगेगा बहुत ही बाजे फीस दे विच मेरे coaching अथे notes नर्सिं देली उपलाब दहान ना ते होर भी medical exams देली notes मेरे कोर होंदे हान ता अपा इस वीडियो विच गल करन जा रहे हैं metabolic changes during pregnancy दे बारे मतलब जदो कोई lady गरव बती होंदी है ता उस दे शरीर वेच केड़े-केड़े metabolic बदलाब ओंदे हान तो इस वीडियो विच बहुत ही सर्ल पंजबी पाशाद विच सिखन जा रहे हैं तो सब तो पहला अपा गल करांगे general metabolic changes दे बारे total metabolism is increased due to the need of growing fetus and the uterus तो सब तो पहला तुसे यह समझोगे के metabolism तो पाव हुंदा किया जदों अपा कोई पोजन खान दे हान तो पोजन तो अपनी body नू nutrient portion तात मिल दे हन ते अपना श्रीर उस तत्ता नू use करके श्रीर दे विच जो लोड़ी इंदियां चीजाने उनू बनोंदा है तो जो भी चीज अपनी body विच बन दी है उस नू किया जान दा है एनाबॉलिजम इसे तरह श्रीर दे विच डेली सेल टोट दे भी ने ता उननों किया जान दा है कैटाबॉलिजम ते एनाबॉलिजम आते कैटाबॉलिजम नों दोननों मिलाके किया जान दा है Metabolism तो अपपा इते की किया कि जदो लड़की गरबती हुंदी है तो उस दे श्रीर बेच Metabolic जरूरतना बाद जान दियाने क्योंकि उस दे बीच बच्चे दाने लेड़ा साइस है वो बाददा है जाने के यूट्रस ग्रो करदा है अतो जड़ा बच्चा उस दे अंदर ग्रो करदा है उसनों भी Nutrient दी लोड हुंदी है तो इसे तरह हर इंसान दे श्रीर दा एक Specific Metabolic Rate हुंदा है जिसनों अपना कहनते है BMR जाने के Basal Metabolic Rate ता इहे गरबती लेड़ी दाइड़ा Basal Metabolic Rate हुंदा है ती प्रसेंट नॉर्मल नालों बाद जानता है ठीक है As compared to Non-Pregnant Women मतलब जड़ी गरबती लोड़ी नहीं हुंदी उस दी तुलना दे वेच्च गरबती लोड़ी लोड़ी दे वेच्च Metabolic जो जरूरता हुंदी है ती प्रसेंट इंक्रीज हो जानता है प्रोटीन मेटाबोलिजम दे बारे देर इस पॉजेटिव नाइट्रोजनेस बैलेंस थ्रू आउट दा प्रेगनेंसी ता इस पॉइंट दा आप अब ए होया कि जिन्नाचिर प्रेगनेंसी रहन दी है मतलब 9 मीने ता उस टाइम दे दरान नाइट्रोजन दरे बैलेंस है बॉडी दे वेच नाइट्रोजन से डे-कमपाउंड हो देने उनन दा बैलेंस पॉजेटिव रहना चाहिए है पॉजेटिव दा मतलब होुंदा है कि जिन्नी खब्त होंदी है प्रोटीन दी उस तो जादा इंटेक होनी चाहिए दिया मतलब उद्दू बद प्रोटीन खानी चाहिए दिया तो उसनों क्या जान्द है पॉजेटेव नाइट्रोजिनस बैलेंस ओके सो अगे कहले करिये एड़ दा टर्म दा फीटस एड़ प्लेसेंटा कंटेन अबाउट 500 ग्राम ओफ प्रोटीन एड़ मेटर्नल गेन इज अल्सो अबाउट 500 ग्राम चीफली डिस्ट्रीब्यूटेड इन दा यूट्रस ब्रेस्ट एड़ मेटर्नल ब्लाट ता कीपाब होया क कि पूरी जदो प्रेगनेंसी हुन दी है ता उस समय प्लेसेंटा दे बिच 500 ग्राम प्रोटीन हुन दी आने ठेकेज़ी एड़ जड़ी मदर मतलेदी प्रेगनेंट लेड़ी है उह हो गेन कर दिया 500 ग्राम प्रोटीन नोग जड़ी कित्थे हुन दी आगी यूट्रस दे ब्रेस्ट देविच आते maternal blood जाने के उस लेडी दे blood देविच next point अपना है as the breakdown of amino acid to urea is suppressed मतलब प्रेगनेंसी है दुरान amino acid तो urea बनांदी जड़ी प्रकिरया हुंदी है वो suppressed हो जाने के रोक जानदी है तो उसना लेड़ ब्लाड यूरिया दा लेबल हो काट जानदा है ठीक है ये ब्लाड यूरिया लेबल falls to 15 to 20 mg blood uric acid and creatinine level however either remain unchanged or falls slightly मतलब ब्लाड देविच यूरिक acid दी जो मतरा हुंदी है आते creatinine दी जो मतरा हुंदी है उन्हों जाता कोई प्रवाब नहीं पैंदा जा फिर थोड़ी जही काट जानदी है amino acid are actively transported across the placenta to fetus मतलब अमाइनो acid हुंदे ने basically amino acid हुंदा की है protein दा सब्तों छोटा unit हुंदा सब्तों छोटी एकाई हुंदे उसनों amino acid किया जानदा है बहुत सारे amino acid मिलके ही protein बन दी है तो जड़े amino acid हुंदे ने ओहो active तरीकी नाल फीटस दे पिच जानदे ने जानदे के यड़ा परून पाल रहा हुंदा है उसने अंदर चले जानदे ने इस दिन आण आपा ये कहा सागदे है कि येड़ी प्रेइनेंसियों के हुंदे ने carbohydrate के हैंदा sugars नो ता इन दे नाम हुंदे ने sugar दे ओधे पिच्छे हमेशा तो तुसी देख्या हुवेगा suffix येड़ा अंदा o's लगदा है ose जिमे के glucose, galactose, fructose, maltose, sucrose ता जिनन दे पिच्छे o's आंदा है ओ sugar हुंदे याने ते sugar नो अपा carbohydrate केंदे है so transfer of the increased amount of glucose from mother to fetus is needed throughout the pregnancy जिनना टाइम गर्ब काल रहन दा है उनना समा मातों बच्चे दे अंदर glucose दा ट्रांसपोर्ट हुंदा है so इस दा पाब की होया के जड़ी गर्ब बती औरत हुंदी है उसमों carbohydrate जादा लेने पहन गे so next point है insulin secretion is increased हुँच गूलुकोज बाड़ी बीच बदेगा ता बदे होए गूलुकोज नो बैलेंस करन दे ली insulin hormone दी भी जरूर्ट पवेगी so insulin बदा आंदे ली की हुंदा है कि जेड़े cell तो insulin पैदा हुंदी है pancreas दी बीच हुंदे हानों बीटा cell ता ओ cell भी बाद जानगे so there will be hyperplasia and hypertrophy of beta cells ता pancreas दे बीच बीटा cell बहुत ज़्यादा बाद जानगे ता उसनों hyperplasia जा hypertrophy किया जानता है जदो कोई चीज जुरूर तो ज़्यादा हुंदी है sensitivity of the insulin receptor is decreased by 44% specifically during the later month of pregnancy मतलब pregnancy दे आखरी समय दे विच जड़े insulin receptor ने ओना दी sensitivity 44% तक काट जान दी है क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़्यादा जरूरत हुंदी है glucose दी बच्चे नों survive करोन बास्ते आथे इस दे नाल ही plasma दा इड़ा insulin level हुंदा है plasma दे बेच जो insulin दा पद्धर होवेगा ओहो बाद जावेगा due to number of contra insulin factor जड़े insulin नू खतम होन तो sorry insulin नू काम करन तो रोकन गे क्योंकि जी insulin काम करते गुलुकोज काट जएगा पर आपनू गुलुकोज दी ज़्यादा लूड है there are estrogens estrogens एक steered hormone हुंदा है progesterone इसनों pregnancy hormone के हाँ जानदा है human placental lactosean ये भी एक hormone है इसनों HPL के हाँ जानदा है इस तरह बाकी जड़े hormone ने cortisol, prolactin, free fatty acids and increase tissue resistance to insulin ठीक है जी ए सारा insulin प्रती resistance से इसली पैदा किती जानदी है क्योंकि आपन जड़ी गल कर रहे है कि गरबती औरत है उस दे बेच गुलुकोज नों जादो जादा मेंटेन करना होंदा है ओके दिस मेकेनिजम एंश्योर continuous supply of glucose to the fetus मतलब इस दे नाल बच्चे नों गुलुकोज दी supply जड़ी है को लगातार मिल दी रहेगी ता अग्या पगल कर दे है fat metabolism दी प्रोटीन आते carbohydrate दे बारे नेक्स्ट नमबर होंदा है fat फैट नों अपना बहुत सर्ल पंजाबी पाशादी बिच चार भी भी कहनदे है ठीक है ते फैट नों लिपीड दे नाम नाल भी जाने जानदा है An average of 3-4 kg of fat is stored during pregnancy mostly in abdominal wall, breast, hip and thighs मतलब इना ही स्यांदे बिच जाने के abdominal तो पाब होंदा है पेट बाला ही सज थे जादा तर reproductive जाने के sex पाट सुन दे हान लड़की दे ता उस पाट मूं abdominal cavity कहा जानदा है इस दे नाल ही जड़े थाई है जाँ shoulder ने जाँ फिर breast आते hips ने ता इना ही स्यांदे उपर fat जड़ी है कि ओ 3-4 kg fat बाद जानती है total plasma lipids and lipoprotein increase appreciably during the later half of pregnancy मतलब pregnancy दे अगले half दे बिच जड़ी fat दी मात्रा है जा lipoproteins दी मात्रा है lipoprotein तो पाँ होंता lipid आते protein दा combination वह बाद जानती है इस fat दे बदन दा कारण estrogen progesterone HPL आते leptin दे लेवल दा बदना भी है को कि यह सारे ही fat-soluble hormone हों दे हैं ठीक है जड़े sex hormone हों देने steroid हों देने है ता इननों पा fat-soluble hormone भी कहते हैं ता इस करके fat दे दी मात्रा है वो इंक्रीज हो जान दिया during pregnancy so lipid metabolism जब आगे गाले करिए HDL HDL तो पा बुंदा high density lipoproteins जा high density lipids level increase by 15% LDL तो पा बुंदा low density lipids जा फिर low density lipoproteins is utilized for placental steroid synthesis प्लसेंटा दे बेचे सीड़ड बनाओ देली LDL दी वर्तों हुंदी है देस हाइपर lipidemia मतलब lipids दा बदना उसनों हाइपर lipidemia कह जान दा है so इते लिखे है कि normal pregnancy दे बेचे एह अथिरोजैनिक नहीं हुंदा मतलब कहां तो पाप की होया भी जे है LDL जा HDL अपने दर वैसे बद जान देने ता नॉर्मल नॉर्मली की हुंदा मतलब आम तौरते इनना दा बदना खतरनाक हो साकता है क्योंकि यह आर्टरी दे विचे जमा हो जान दे हान आते आर्टरी ब्लॉक हो जान दी है जानिके ख अक्टिविटी ओफ लिपो प्रोटीन लाइपेस होन लाइपेस की एक एंजाइम है जो लिपिड नू तोड़दा है तो ओधी अक्टिविटी भी बद जान दी है चेंज इन्दा लिपिड कॉंपोनेंट आर टैबूलेटर के बॉड़ी दे विचे लिपिड दे कॉंपोने अपनी बॉड़ी दे विचे जो भी टीशू फैट स्टोर कर देने उन्हों एडी पोस टीशू किया जानता है एंड प्लेसेंटा मतलब प्लेसेंटा आते एडी पोस टीशू दोनों मिलके लेपिड हॉर्मोन दा रिसाव कर देने इट रेगुलेट दा बॉड़ी फैट मेटाबॉलिजम दा नियंत्रन करता है उसनों रेगुलेट करता है तो इस तो बाद अपने पिगमेंट होंदा है हीमोगलोबिन तो उत्ते हीमो दा आइरन ही होंदा है तो अपना आइरन दी अब्जॉप्शन दी गाल करिए कि श्रीर दे विचे आइरन के में सोख्या जान परकिरिया है वो डिडिण दे बिच्जों हुद है and released to the circular as transfer it मतलब जो iron सोख्या जानदा है अंतरी दुवारा उसनों blood दे बिच पाया जानदा है in the form of transferring about 10% of the ingested iron is absorbed मतलब जिनना एक और त आइरन लवेगी food दे बिच तब उस दा सिर्फ 10% ही सोख्या जानदा है और उस तो उपरांत यह जोख्या गया iron है placenta दिरा ही बच्चनों मिलदा है iron requirement during pregnancy is considerable मतलब प्रेगनेंसी दिरान बहुत ही अच्छी मात्रा दे विच आपक है साथ है कि iron दी जरूरत हुंदी है and mostly limited to the second half of the pregnancy especially to the last 12 weeks आखरी यह बारा हफ्ते हुंदे ने जानके आखरी ट्राइमेस्टर हुंदा है so उस दे विच आइरन दी बहुत जरूरत हुंदी है total iron requirement during pregnancy is estimated approximately 1000 mg total 1000 mg iron requirement हो जान दी है प्रेगनेंसी दोरान this is distributed in fetus and placenta मतलब कुछ यह बच्चे दे अंदर हुंदी है जनके बच्चा पाल रहा हुंदा है अंदर मतलब कुछ प्लसेंटा जनके अंदर हुंदी है एंड एक्सपैंड रेड़ सेल्स मास चारसो एमजी चारसो एमजी जड़ा आइरन है ओहो जड़े आरबीसी हुंदेने जड़ेड सेल हुंदेने ब्लड दे ता उनना दे बिच मौजूद हुद हुंदा है ठीक है एक डिस्ट्रिविशन है कि हजार एमजी जो आइरन है वो कित्थे-कित्थे बॉड़ी बिच पाया जानता है तो अगला पाँ पॉइंट करें जा रहे हैंगे दा अमाउंट आइरन अबजॉब्ट फ्रॉब्ट फ्रॉम्ड डाइट एंड डा डिया जानता है जा जो आइरन ओरेडी बॉड़ी बिच स्टोर हुंदा है वो दोन्नों मिलके भी प्रेगनेंसी दुरां जिनने आइरन दी डिमार्ड हुंदा है उसनों पूरा नहीं कर सकते इस इंपाइट अफ़ दा फैक्ट आइट अब्जॉब्ट फ्रॉब्ट फ्रॉब्ट स्टोर हुंदा है ते इंटेस्टाइंट बिच और इंटेस्टाइं दे बीच्चो आइरन नु शोखन दी जडी सम्रत्था हुंदी ह या प्रेगनेंसी दुरान ओभी बाद जान्दी है, सो एक गरवबती औरत दे श्रीर बिच किन्ना आइरन है, तो उस देली सीरम फेरिटन लेवल जड़ा है वो चाकिता जान्दा है, उस तो उस दा बोड़ी आइरन स्टेटस दा पता लगदा है, In the absence of iron supplementation, there is a drop in hemoglobin, मतलब जे iron supplementary pregnant और तुनु ना दिते जान, ता hemoglobin ती जड़ी मातरा है वो काट जान्दी है, There is a drop in the hemoglobin, सीरम आइरन एड सीरम फेरिटन, concentration at the term pregnancy, मतलब फुल टरम तुपा बंदा 9 मांथ प्रेगनेंसी विच्छ, serum ferritin आते serum iron दी मात्रा काट जन्दी है अगर supplement ना देते जान thus pregnancy is inevitable iron deficiency state मतलब यह ही जड़ी pregnancy है iron दी काट दे विच ही जड़ी है के पूरी करनी पैंदी है so उस दा बुरा प्रबाब blood दी formation दी उपर पैंदा है पर एत्थी एक सबतो बद्या point ए भी है अंदर ट्रांसफर करदा रहनदा है despite the severe maternal iron deficiency के मादे बिच iron दी कमी होंदे बाव यूद भी जो प्लसेंटा है ओ बच्चे नूँ iron completely दिनदा रहनदा है thus there is no correlation between hemoglobin concentration of the mother and the fetus मतलब मादे बिच आइरन दी किन्नी concentration है बच्चे दे बिच आइरन दी किन्नी concentration है जो develop हो रहा हूंदा है बच्चे मादे अंदर ता उन्ना दा आपस बिच कोई correlation सह सबंद नहीं होंदा है so एसेगा सारा metabolic changes दे बारे जो प्रग्नेस्टी दुरान होंदी आने so इस तरहां दे सारे ही टॉपिक था उन्नो पंजाबी दे बिच मेरे एको एक चैनल education simplified दे उपर समझाए जान देने ते समझाए जान गे ते इस तो इलावात उसी अगर offline coaching, online coaching जा फिर notes purchase करना चौन दे हो तठन में 730 का हता 786 संपर कर सकदे हो अ ते नाल ही MCQ series जोइन करने लिए तुसे प्ले स्टोर दे उपर जाके मेरा mobile app download कर सकते हो जिसदा नाम है OCDC edu point ता OCDC edu point तो से प्ले स्टोर तो download कर सकते हो ते जादा जान करें लिए ठन में 730 का हता 788 सेशन पर कर सकते हो थेंक्यू तो थैंक्स पर वाचिंग कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच कहोन चुनिये OCDC edu point को और करे अपनी medical and government job exams का सपना साकार download the app now